Biology में Diagrams तो बहुत हैं, लेकिन बोर्ड्स में काफ़ी सालों से कुछ ऐसे Diagrams हैं जो बार-बार पूछे जाते हैं। हे गाइस, मेरा नाम है anubha, welcome to biology aid और आज के वीडियो में हम सॉल्व करेंगे most frequently asked diagrams in boards. तो चलिए फिर बिना देर करे लेट्स गेट स्टार्टेड। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड डायग्राम की, जो कि है germination of pollen on stigma. अब ये डायग्राम आपसे डायरेक्टली नहीं पूछा जाता है कि जर्मिनेशन ऑफ पॉलन का डायग्राम बनाइए। 2020 में ये डायग्राम दे दिया गया था क्वेश्चन पेपर में और बोला गया था कि भाई ये germination of pollen on stigma का डायग्राम है, इसमें आप pollen grain, pollen tube, stigma और फीमेल जर्म सेल इनको लेबल करिए। तो इस डायग्राम को आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा और इसका आंसर होगा ये रहा pollen grain, pollen tube, stigma and female germ cell. बिल्कुल इसी टाइप का क्वेश्चन 2016 में पूछा गया था, जहां पे यही डायग्राम देकर पूछा गया कि ए पार्ट क्या है। तो अभी हमने डिस्कस किया कि ए है पॉलन ग्रेन। दूसरी बात पूछी गई कि ए पार्ट बी पार्ट के पास कैसे पहुंच पाता है, तो वो भी हमने अभी डिस्कस किया कि बी पार्ट है स्टिग्मा, तो पॉलन ग्रेन स्टिग्मा के ऊपर कैसे पहुंचता है, थ्रू पॉलिनेशन, राइट। तीसरी बात पूछी गई कि सी पार्ट की इंपॉर्टेंस बताइए, तो सी पार्ट है पॉलन ट्यूब और पॉलन ट्यूब की इंपॉर्टेंस ये है कि ये हेल्प करता है मेल गैमीट को एग या ओव्यूल तक पहुंचाने में। फोर्थ और लास्ट बात जो पूछी गई वो ये कि डी पार्ट का फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है, तो D part female germ cell है और जब फर्टिलाइजेशन होगा तो फीमेल जर्म सेल कन्वर्ट हो जाएगा इनटू एम्ब्रियो। तो यही इसका आंसर होगा that it converts into embryo. अब हम बात करते हैं एक और डायग्राम की that has been very frequently asked, longitudinal section of a flower. 2011 में ये क्वेश्चन पूछा गया कि लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर का डायग्राम बनाइए और sepal, petal, ovary and stigma को लेबल करिए। तो कुछ इस तरीके का इसका आंसर होगा। अब हो सकता है कि कुछ बच्चों को ये डायग्राम बनाने में थोड़ा टफ लगता हो, तो आप लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर का बहुत ही सिंपल सा डायग्राम बना सकते हैं, कुछ इस तरह का। एक्चुअली ये डायग्राम 2016 के बोर्ड्स के क्वेश्चन पेपर में ही आया था। कुछ इस तरह का फिगर दिया गया था और पूछा गया कि ए बी सी पार्ट को नेम करिए और सबके एक एक फंक्शन बताइए। तो ए है एंथर, एंथर का काम होता है पॉलन ग्रेन्स का प्रोडक्शन करना।
बी है स्टाइल और इसका काम है पॉलन ट्यूब को पाथ प्रोवाइड करना ताकि वो ग्रो होकर के ओवरी तक पहुंच सके। और फाइनली सी है ओवरी। ओवरी के बारे में हम कह सकते हैं that it develops into fruit after fertilization. अब कुछ बच्चे थोड़ा Diagrams को लेकर के परेशान रहते हैं कि मैम हम उन्हीं तीन घंटों में पेपर भी पूरा करें और डायग्राम भी बनाएं। काफ़ी बच्चों का डायग्राम को सुंदरता से बनाने में इतना टाइम निकल जाता है कि या तो पेपर छूट जाता है या फिर डायग्राम ऐसा बनता है कि पहचान में ही नहीं आता कि बनाया क्या है। तो देखिए, इसके बारे में मैं आपको एक ही एडवाइस दे सकती हूँ, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। और अकेले डायग्राम की प्रैक्टिस करने से काम नहीं होगा। आपको आना चाहिए कि कैसे उन्हीं तीन घंटों में आप अपना टाइम मैनेज करें। और इसके लिए अब इट्स हाई टाइम कि आपको सैम्पल पेपर्स लगाने स्टार्ट करने चाहिए। आप थ्री आवर्स डेली निकालिए और खुद का असेसमेंट करिए। अब जैसे मेरे पास एडुकार्ट के सैम्पल क्वेश्चन पेपर की बुक है, ऑफ कोर्स अगर आपके पास किसी और पब्लिशर की बुक है तो आप उससे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन एडुकार्ट की बुक में जो बात मुझे सबसे अच्छी लगी वो ये कि इनके सैम्पल पेपर्स से आपको कुछ नए अलग-अलग क्वेश्चंस तो प्रैक्टिस करने को मिलेंगे ही, लेकिन साथ में इनके सैम्पल पेपर्स में इन्होंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी आपको प्रैक्टिस करवाया है। यानी जब आप सैम्पल पेपर लगाने बैठोगे तो आपकी टाइम मैनेजमेंट की प्रैक्टिस भी होगी और साथ-साथ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की भी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। और आई थिंक इसीलिए लास्ट ईयर का फोर्टी परसेंट बोर्ड्स का paper Educart sample question paper book से आया था। फॉर एग्जाम्पल, इनके सैम्पल पेपर नंबर नाइन में ये क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्वेश्चन फाइव मार्क्स का है, यानी सेक्शन डी में, जो कि बिल्कुल उसी पैटर्न पे है जैसा आपके बोर्ड्स में पूछा जाता है। इस क्वेश्चन में टू पार्ट्स हैं। एक में पूछा गया है कि बाइसेक्सुअल फ्लावर का एग्जाम्पल दीजिए, तो जो आपका इकलौता फ्लावर का डायग्राम है हिबिस्कस का, वही इसका आंसर है हिबिस्कस। दूसरी बात पूछी गई है कि इसके फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं कार्पल या pistil. And then B part में है कि draw a label diagram of a longitudinal section of a flower. तो आपको पता है इसमें आपको क्या करना है। तो आप देख सकते हैं कि ये सैम्पल पेपर्स बहुत क्लोज हैं to the actual CBSE boards papers और पर्सनली मुझे ये बहुत पसंद आए। अगर आप भी एडुकार्ट की सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स की बुक में इंटरेस्टेड हैं तो चेकआउट कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। नाउ तीसरा डायग्राम जिस पे काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। 2019 और 2012 में बहुत ही सिमिलर तरह का क्वेश्चन पूछा गया था, जहां पे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डायग्राम दे दिया गया था और बोला गया कि उन पार्ट्स को लेबल करिए जो एग प्रोड्यूस करता है, जहां एग और स्पर्म का फ्यूजन होता है और जाइगोट इम्प्लांट होता है। तो आपको पता होगा कि एग प्रोड्यूस होता है ओवरी में, तो उसको लेबल कर देंगे। एग और स्पर्म का फ्यूजन होता है फेलोपियन ट्यूब में, ये रहा फैलोपियन ट्यूब और जाइगोट इम्प्लांट होता है यूट्रस में, तो यूट्रस को भी लेबल कर देंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, which is again very very frequently asked, binary fission in amoeba. अब आप कहोगे कि अरे इतना इजी डायग्राम, तो भाई हाँ, इतना इजी डायग्राम और बार-बार इसे पूछा जाता है। इसमें एक चीज़ जो आप लोगों को याद रखनी है वो है इट्स सीक्वेंस, और इसके सीक्वेंस पे एमसीक्यू भी पूछे गए हैं। जैसे ये क्वेश्चन देखिए, इसमें ये जम्बल्ड तरह से बाइनरी फिजन इन अमीबा दिखा दिया है और पूछा गया है कि करेक्ट सीक्वेंस बताइए। तो ऐसे क्वेश्चंस में हमें फोकस रखना है अमीबा के न्यूक्लियस पे। यहाँ आप देख सकते हैं थर्ड फिगर में न्यूक्लियस एकदम इंटैक्ट है, तो ये होगा पहला स्टेज। फिर सेकेंड फिगर में न्यूक्लियस थोड़ा बड़ा होना शुरू हुआ है, तो ये हो जाएगा सेकेंड स्टेज। फिर फोर्थ फिगर में आप देख सकते हैं कि सेल बीच से कंस्ट्रिक्ट होना शुरू हो गया है और दो न्यूक्लियस फॉर्म हो चुके हैं। ये होगा थर्ड स्टेज। और फिर लास्ट और फाइनल स्टेज जहां दो डॉटर सेल्स फॉर्म हो चुके हैं, यानी फर्स्ट फिगर। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ए, 3 2 4 1। इसी तरह से बोर्ड्स में budding in hydra, regeneration in planaria के डायग्राम्स भी पूछे गए हैं। तो ये डायग्राम्स इजी हैं, लेकिन हमें फोकस इनके सीक्वेंस पे रख के इन डायग्राम्स को प्रैक्टिस करना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं उन डायग्राम्स की जो कम बार पूछे गए हैं, तो इस बार उनके रिपीट होने के चांसेस हो सकते हैं। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ज़रूरी है कि हर बार बोर्ड्स में रिपीटेड क्वेश्चंस ही आए, तो इस वीडियो में जो डायग्राम्स हम डिस्कस कर रहे हैं उनको तो आप अच्छे से तैयार कर ही लीजिएगा, लेकिन बाकी के जो डायग्राम्स हैं वो आपको छोड़ने नहीं हैं, उन्हें भी आप एक दो बार प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा। तो बोर्ड्स में ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम, स्टोमेटा और ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम भी ड्रॉ और लेबल करने को आ चुका है। आई रियली रियली होप आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। Guys, this is the time, एकदम फोकस होके अच्छे से प्रिपरेशन करिए और हमारी biology aid फैमिली को बोर्ड्स में एकदम फोड़ के आना है। All right, I will see you guys soon with our environment notes, and until the next time, stay curious.